Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है mark price of a saree is rupees six hundred and is available on rupees four fifty, then the rate of discount is. तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, एक साड़ी है तो उसकी मार्क प्राइस कितनी है, रुपीज़ सिक्स हंड्रेड है, ठीक है। मार्क प्राइस बेसिकली आपकी एम आर पी हो गई, राइट। उस साड़ी की एम आर पी कितनी है, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है, लेकिन is available on rupees four fifty. Six hundred के बजाय वो आपको अवेलेबल है कितने रुपए में, सिक्स फिफ्टी। तो बेसिकली ये सेलिंग प्राइस हो गया, तो आपका सेलिंग प्राइस हो गया फोर फिफ्टी, मार्क प्राइस हो गया सिक्स हंड्रेड। तो ये दो डेटा की मदद से अपन को रेट ऑफ डिस्काउंट मतलब डिस्काउंट परसेंटेज कैलकुलेट करनी है, कितने परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है वो अपन को फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले आंसर में लिखेंगे मार्क प्राइस कितना बोल रखा है साड़ी का, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ बोल रखा है, और साथ में सेलिंग प्राइस कितना है, सेलिंग प्राइस है बेसिकली आपका फोर फिफ्टी, ठीक है। तो अब अपन इसको अ, सबसे पहले हम डिस्काउंट की डिस्काउंट अमाउंट उसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। Discount is equals to, discount कैसे कैलकुलेट होगा, mark price minus selling price. तो आपका मार्क प्राइस कितना है, six, sorry, six hundred minus four fifty. तो six hundred minus four fifty कितना होता है, वन फिफ्टी। तो वन फिफ्टी रुपीज़ का आपको डिस्काउंट मिल रहा है, है ना। तो ये हो जाएगा। तो डिस्काउंट आपको कितने का मिलेगा, अगर आप साड़ी खरीदोगे तो वन फिफ्टी रुपीज़ का डिस्काउंट मिलेगा। अब अपन को डिस्काउंट परसेंटेज अब अपन को बेसिकली डिस्काउंट परसेंटेज कैलकुलेट करनी है। तो कैसे करेंगे, हम लिखेंगे discount percentage is equals to, कैसे होगा, discount amount divided by mark price into hundred. तो बेसिक आपको कितने रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है, वन फिफ्टी रुपीज़ का डिस्काउंट मिल रहा है, डिवाइड बाय मार्क प्राइस कितना है, सिक्स हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो zero zero here gets cancel, one fifty divided by six कितना मिलेगा, ट्वेंटी फाइव। अगर आप उस साड़ी को खरीदोगे जो कि उसकी मार्क प्राइस है सिक्स हंड्रेड और सेलिंग प्राइस है फोर फिफ्टी, तो आपको डिस्काउंट कितना मिलेगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट, और in amount it is one fifty rupees, ठीक है। So this is your answer.